हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें अगर कुछ नहीं भी आता होगा वो भी vocab सीख सकते हैं एकदम आसानी से। हम इसमें नया क्या करते हैं, तो इसमें हम करते हैं कि हम Mnemonics का यूज करते हैं। अपने Mnemonics बहुत जगह पर रहा होगा, ठीक है। उसके साथ साथ हम पिक्चर टेक्निक भी यूज करते हैं। पिक्चर मैं रखता हूँ जिससे आपको vocab और भी क्लियर हो जाए, चीज़ें क्लियर हो जाए, और उसको एक स्टोरी फॉर्म में सुनाता हूँ, ठीक है, अपने स्टाइल में एक स्टोरी फॉर्म में, ताकि आपको चीज़ें काफ़ी समय तक याद रहे। जब आप exam में क्वेश्चन देखो तो आपको याद आ जाएगा सर ने ऐसे स्टोरी बताया था, ये पिक्चर थी, उससे डिपिक्ट हो रही हुई, तो आपको अपने आप सारी चीज़ें विजुअलाइज हो जाएगी कि मैंने क्लास में ऐसा ऐसा देखा था, तो आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। और सिर्फ vocab हम लोग सिर्फ पढ़ते नहीं है, उसको प्रैक्टिस भी करते हैं पी वाई क्यू से, जो क्वेश्चन आ चुके हैं उन पे, ठीक है। और उसके साथ साथ हम ग्रामर के इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस करते हैं डेली, ताकि हमारा ग्रामर का पोर्शन vocab कंप्लीट प्रिपरेशन हो सके, ठीक है। तो अभी तक हमारी 20 क्लास हो चुकी है, जिसमें हमने लगभग 100 से ज़्यादा vocab कर रखे हैं, ठीक है, कर दिए डिस्कस। आज हमारा एपिसोड 21 है, यूँ कह सकते हो कि क्लास नंबर 21 है, ठीक है। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि नया क्या है आज की क्लास में। तो जैसा आपको पता है कि मैं लास्ट क्लास में हर क्लास में होमवर्क देता हूँ, जिसको आपको आंसर करने होते हैं, ठीक है, क्लास एंड होने के बाद, ठीक है। तो कल के क्लास का आंसर किया है मधुलिका पाटिल और स्वाति ने, ठीक है। और बाकी लोग कुसुम शर्मा लिखते हैं नाइस सेशन, थैंक यू, अच्छा लगता है आपको तो आप देखो और अपने दोस्तों में भी शेयर करो। स्वाति जी भी लिखते हैं कि वो हर दिन कुछ ना कुछ नया सीखती हैं, तो मेरा काम ये है कि मैं आपके लिए हमेशा कुछ नया लाऊं और इजी वे में लाऊं, जो बड़े चीज़ होते हैं उसको भी आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश करूं, एकदम लेमैन लैंग्वेज में, ताकि आपको समझ में आए। मोनिका जी भी जुड़ी हैं हमारे साथ, ये बोले नाइस सेशन सर, तो थैंक यू आपका, और आप हमारे क्लास से ऐसे ही जुड़े रहे। चलिए बिना देरी के अपना क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला वर्ड है vocab में, ठीक है, आज हमारा फिर से 101 आ गया, आज फिर से 1 की गिनती होगी, हमने 100 कंप्लीट कर लिए है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है बैफल। बैफल मतलब क्या होता है, चकरा देना, ठीक है। पजल, कंफ्यूज, परप्लेक्स, बिविल्डर, ये सब इसके क्या है, सिनोनिम्स हैं, ठीक है। अगर कोई मैजिशियंस हो, ठीक है, वो बहुत ही अच्छा कार्ड का ट्रिक दिखाए या फिर अपने हैट में से निकालता है, जब रैबिट निकालता है तो हम क्या होते हैं, हमें एकदम ऐसे हो जाते, कंफ्यूज हो जाते हैं, पजल हो जाते हैं कि अरे इसने ऐसे कैसे किया, ठीक है, उसी को बोलते हैं चकरा देना, बैफल, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इसी में से आपको हो गया होगा क्लियर, ठीक है। तो इसके Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा क्लियर और कम्प्रीहेंसिबल, ठीक है, जो कि आपके सामने हो, देखता हो आराम से, एकदम साफ साफ दिखता हो, आप चकराओ नहीं, बैफल नहीं हो, तो वही इसके Antonyms हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है बैनल। बैनल मतलब क्या होता है? तुच्छ, कॉमन प्लेस, ट्राइट, हैकनेड, वैपिड, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। तो अगर आप एक ही काम करो तो क्या होता है, बोर हो जाते हो, ठीक है। तो फिर आप क्या करते हो, बैन कर दो इस चीज़ को, बैन कर दो, एक ही चीज़ है, बहुत ही खराब चीज़ है, बार बार हो रहा है, ठीक है, तुच्छ है तो इसको बैन कर दो, ठीक है। तो बैन से ऐसे याद सकते हो बैनल, ठीक है। आपको जो चीज़ तुच्छ लगती है उसको आप बैन करना चाहते हो कि हटा दो यार, ये बहुत ही बेकार चीज़ है, ठीक है। तो इसके Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा ओरिजिनल और इंटरेस्टिंग, ठीक है। चलिए बोरिंग जो हो जाए तो बैनल होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बैनिश, ठीक है। बैनिश मतलब होता है निर्वासित करना, आप इसको बोल सकते हो एक्सपेल, ठीक है, एक्साइल, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आप इस फिगर से याद रखो, ठीक है। एक मैरिड कपल था, उस, इस लड़की ने क्या किया, उसके वाइफ ने फोन चेक कर लिया अपने पति का, फिर क्या हुआ, उसको रूम से क्या कर दिया गया, वैनिश कर दिया गया, एक्सपेल, निर्वासित। बोला गया कि जाओ अब तुम अपना पिल्लो लो और बाहर सो, अब रूम में तुम्हें सोने की कोई जरूरत नहीं, पूरा कब्जा हो गया, ठीक है। तो ऐसा आप याद रखना। और ये देख पा रहे हो कि जब आपका एम्प्लॉय हटता है, कोई कोई जो आपके जो मैनेजर होते हैं वो क्या करते हैं, धक्के मार के बाहर निकाल देते हैं जो स्टाफ अच्छे नहीं होते, ठीक है। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा एडमिट, ठीक है। आप ये पिक याद रखना, ये कार्टून वाला, आपको चीज़ें आराम से क्लियर हो जाएंगी। आप इसको रिलेट कर सकते हो डे टू डे लाइफ में, ठीक है। ऐसे रिलेट करके चलो तो आपको चीज़ें ज़्यादा समय तक याद रहेगी। बैन मतलब यूँ होता है कोई भी चीज़ को हटाना, ठीक है, तो निर्वासित कर देना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बारबेरिक। बारबेरिक मतलब क्या होता है, असभ्य, अनसिविलाइज्ड, क्रूल, ब्रूटल, विशियस, ये सब इसके क्या है, सिनोनिम्स है, ठीक है। इसको याद कैसे रखा, बार बार कर रहा है, ठीक है, बर्बर इसको ले लो, बार बार है ना तो इसको लिख लो बर्बर, ठीक है। कोई अगर बर्बर करता है तो क्या बोलते हो कि यार तुम कैसे असभ्य वो व्यक्ति हो, अनसिविलाइज्ड हो, ठीक है, एक ही बात को बार बार बोल रहे हो, बर्बर बर्बर कर रहे हो, फालतू का बोल रहे हो, तो ऐसे याद रखना ना, बर्बर करता है मतलब बारबेरिक असभ्य है, ठीक है, अनसिविलाइज्ड है। देख पा रहे होंगे ये अनसिविलाइज्ड भी है, ब्रूटल भी है, ठीक है। ये सब देख सकते हो, जब स्टोन एज में रहते थे जब लोग, ठीक है, तो वो सब क्या थे, सिविलाइज नहीं थे, सभ्य नहीं थे, जो मन आता था करते थे, ठीक है। क्रूड्स मूवी का ये, ठीक है, आपने अगर देखी होगी क्रूड्स मूवी तो आपको पता होगा ये चीज। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा बेनोवेलेंट और सिविलाइज, ठीक है, सभ्य, सिविलाइज मतलब क्या होता है, सभ्य व्यक्ति, ठीक है। तो आप क्रूड्स मूवी आपने देखा होगा, ठीक है, तो उसमें दिखाता है कि कैसे वो लोग असभ्य रहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बैरियर। बैरियर मतलब क्या होता है, अवरोध, ठीक है, जो आपको रोक दे, आपको आगे ना जाने दे, बंद हो जाए वहां पे, बाउंड, ठीक है, बाउंड, हर्डल, बैरिकेड, फेंस, ठीक है, घेरा, ये सब क्या होते हैं, बैरियर ही होते हैं। अगर घेरा कर दिया जाए, चारों तरफ फेंस कर दिया जाए तो वो आपको अवरोध ही करते हैं, ठीक है। ये सब साइन देख सकते हो, अवरोध के लिए होता है, अगर अंडर कंस्ट्रक्शन होता है ऐसे साइन कर लेते हैं, ठीक है।
चलिए एंटोनिम्स की बात कर ले तो होगा एंट्रेंस ओपनिंग, ठीक है, खाली जगह, खुला मैदान, ठीक है, ये सब होगा। जब आपको कोई अवरोध ना हो, आपको रोका ना जा सके, खुला हो, तो ये इसके एंटोनिम्स हैं, ठीक है। ठीक है, ऐसा होता है ना कि आप यहाँ से लिख लो कि बार बार कोई इधर उधर करता है तो उसको क्या बोलते हैं, अब वहाँ पे बैरियर लगा देते कि अब जाओ ही मत, ठीक है, तो ऐसे याद रखना आप। नेक्स्ट की बात कर ले, नेक्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन है जो मैंने होमवर्क में दिया था कल क्वेश्चन, तो उसका आंसर है आर्सन, ठीक है, आग लगाना, intentionally starting a fire to damage something, ठीक है, इंटेंशनली स्टार्ट कर देता है फायर, किसी भी चीज को डैमेज करने के लिए क्या करता है, आग लगाने स्टार्ट कर देता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं आग लगाना, आर्सन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है आर्सोनिस्ट। आर्सोनिस्ट कौन होता है, जो आगजनी करता है, ठीक है, आगजनी करने वाला, a criminal who illegally illegally sets fire to property, ऐसा व्यक्ति जो कि कानूनी रूप से नहीं, इलीगल वे से आपके प्रॉपर्टी में आग लगा दे, ठीक है, दंगे करने वाले लोग जो होते हैं आगजनी कर देते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है आर्सन, आर्सन फोबिया। आर्सन मतलब अभी बताया फायर, फोबिया मतलब होता है डर, आग से डर, फियर ऑफ फायर, ठीक है। जैसे इस व्यक्ति को देखो डर लग रहा था आग से, तो ये बंदे को आग लग गई है लेकिन बचाने गए नहीं जा पाया क्योंकि इसको आग से डर लगता है, ठीक है। आग के लिए एक और वर्ड होता है, ठीक है, पायरो, ठीक है, तो आप इसको पायरोफोबिया भी बोल सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा है आर्टिकुलेट, ठीक है, आर्टिकुलेट मतलब था सुस्पष्ट, ठीक है, कोई भी चीज अगर आर्टिफुल हो, ठीक है, अपना कोई आर्टिस्ट होता है तो वो देखते हो कि पूरा कोई भी चीज स्पष्ट लिखता है, एकदम क्लियरली चीज रखता है, तो आर्ट से आप याद रखना कि जो चीज एकदम क्लियरली हो। आर्टिकुलेट मतलब जो सुस्पष्ट हो, गुड एट एक्सप्रेसिंग आइडिया। सुस्पष्ट मतलब क्या है कि वो अपना आइडिया अच्छे से रख पा रहा हो या फिर कोई फीलिंग्स हो, वर्ड हो, उसको बखूबी से पेश कर रहा है, ठीक है। Good at expressing ideas, feeling clearly in word, ठीक है, देख पा रहे होंगे कि इसने इतनी किताबें पढ़ ली हैं, इसके पास इतने नॉलेज आ गए हैं कि ये अपने आइडिया को स्पष्ट रूप से रख सकता है, ठीक है। जो स्पीकर होता है, अगर आप बोलो कि अच्छा स्पीकर कौन होता है, जो अपनी आइडियाज को, एक्सप्रेशंस को, फीलिंग्स को अच्छे से बखूबी से सामने वाले को समझा सके, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं आर्टिकुलेट, सुस्पष्ट। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है आर्टिस्ट। आर्टिस्ट आप सभी को पता है कलाकार, one who practice one of the fine art, ठीक है, जो फाइन आर्ट करता है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये आर्टिस्ट है, ठीक है, ये क्या करे, ड्राइंग बना रही है, पेंटिंग कर रही है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन आते हैं, तो आज का पहला ईडियम एंड फ्रेज है वो है above the board. Above the board मतलब क्या होता है, ईमानदार व्यक्ति, ठीक है। अगर आप कार्ड्स गेम खेलते हो तो आ-, आपको ईमानदार बनना पड़ेगा, एबव द बोर्ड होना पड़ेगा। Honest and frank without any secret, ऐसा बंदा जो कि एकदम ऑनेस्ट हो, ईमानदार हो, फ्रैंक हो, चीज़ों को एकदम जैसा है वैसा ही बोल रहा हो, कोई भी चीज़ रहस्य नहीं है उसमें, ठीक है, कोई भी बात छुपा नहीं रहा हो, तो उसको बोलते हैं एबव बोर्ड, मतलब ईमानदार है। बोर्ड है, ये देखिए ये बोर्ड है, बोर्ड से भी ऊपर है, मतलब कि वो बहुत ज़्यादा ईमानदार है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एबव या ओवर वन सेट, ठीक है, मतलब समझ से परे। अगर आपके सर से कोई भी चीज़ ऊपर ऊपर जा रही है मतलब तो आपको समझ नहीं आ रही चीज़ें, ठीक है। Beyond one's understanding, beyond one's capability to understand something, ठीक है, किसी के समझ से बाहर जाना, परे जाना, या फिर किसी को कोई भी चीज़ समझ ना आना। देख पा रहे हो ये बेचारा कंफ्यूज है, इसके ऊपर से जा रही है। अगर अभी आपसे कोई बात करने लगे ऐसे टॉपिक पे चीज़ जो आप जानते नहीं हो, तो वो क्या होगा, आपके समझ से परे जाएगा, ठीक है। अगर आप बात कर लो कॉस्मोस की, तो कॉस्मोस स्टडीज करोगे, बहुत ही वास्ट स्टडीज होती है, ठीक है, क्वांटम फिजिक्स होती है, तो उनकी चीज़ें जो होती हैं जो आपके एबव द हेड जाएगी। श्रोडिंगर्स कैट वाला जो था वो चीज़ें आपके वो एबव द हेड गई होगी जब आप इलेवेंथ में पढ़े होगे तो, ठीक है। तो ये सब हमारा एबव और ओवर वंस हेड होता है, समझ से परे होते हैं हमारे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अचाइल्स हील। अचाइल्स हील मतलब क्या होता है, कमजोरी, ठीक है। आप ये देख पाओ, गर्ल्स के लिए जो हील्स होती हैं वो कमजोरी का कारण होती है, उन्हें जहाँ हील्स दिख जाए वीकनेस वहीं पे होती है, वो फिर वहां जाएंगे कि अरे यार कितनी अच्छी हील थी, ठीक है। अचाइल हील से आप लिख लो अच्छी हील, कितनी अच्छी हील थी, मतलब आपका वीक पॉइंट है, हील जो था वो गर्ल्स के लिए वीक पॉइंट होता है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे कि कितनी अच्छी हील है, तो फिर वहां पे रुक जाएंगे, उनके लिए वीकनेस हो जाएगा। और वीकनेस और वल्नरेबल पॉइंट, ठीक है, ऐसा पॉइंट जो आपको पीछे धकेल दे, ठीक है, आपकी कमजोरी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एसिड टेस्ट। एसिड टेस्ट मतलब क्या होता है, अग्नि परीक्षा, निश्चित परिणाम। आप लोगों ने किया होगा केमिस्ट्री में एसिड टेस्ट करते थे, ठीक है, एसिड और बेस का टेस्ट। तो क्या होता है, वो एसिड टेस्ट करते डिफिनिट प्रूफ देता था कि क्या है, ट्रूथ है या फॉल्स है, ठीक है। अ फैक्ट, इवेंट और सिचुएशन दैट प्रूव समथिंग, ऐसा फैक्ट जो कि किसी भी सिचुएशन को, इवेंट को सही साबित करे, ठीक है, उसकी अग्नि परीक्षा बोलते हैं, ठीक है। आप गोल्ड है या ब्रास है क्या है, आप चेक करने के लिए एसिड टेस्ट करते हो, ठीक है, कि रिएक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा ये रिएक्टिविटी सीरीज में कि गोल्ड रिएक्ट करेगा या ब्रास करेगा, ठीक है, तो आप आसानी से इसको पहचान लोगे। तो इसी को बोलते हैं अग्नि परीक्षा।
जो सीता माँ ने दिया था वही अग्नि परीक्षा है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है action speak louder than word. मतलब क्या है कि कथनी से अधिक करनी बोलती है। मतलब क्या है कि आपके बोलने से नहीं, आपके करने से चीजें ज्यादा अच्छी होती है, ठीक है। आप यहाँ ये फिगर देखो, ये दोनों बात कर रहे हैं कि देख लो कि वो बूढ़ी औरत है, उनका बैग कितना भारी होगा, तो हम लोग का फर्ज बनता है कि हम लोग को उनका बैग उठा लेना चाहिए, उनकी हेल्प करनी चाहिए। ये लोग सिर्फ कह रहे हैं, लेकिन ये बंदा है वो हेल्प कर रहा है, ठीक है, कहना है हेल्प यू, वो उठा रहा है, तो इनसे ज्यादा अच्छा काम ये कर रहा है, इसलिए कहते हैं कि कथनी से अधिक करनी बोलती है, ठीक है। Action speak louder than words. What you do is more important than what you say, ठीक है। आप क्या करते हो वो बहुत ही आवश्यक है, बजाय कि आप क्या बोलते हो, ठीक है। What you do reveals the real you, जो आप करते हो वही आपका सत्य है कि आप क्या हो नहीं हो, ठीक है। Intention can be जज बाय पीपल्स एक्शन, ठीक है। आपका क्या इंटेंशन है आपके एक्शन से जज होता है, ठीक है। अगर आपका इंटेंशन है आपको पढ़ना है, ठीक है, आपका काम है, तो आप जब पढ़ाई करते हो तो वो आपका बहुत अच्छा होगा। लेकिन आप सिर्फ बात करोगे कि नहीं मैं कल से पढ़ूंगा, ये पढ़ लूंगा, वो पढ़ लूंगा, तो वो कोई मायने नहीं रखता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है, अगर आप जुड़े होंगे तो हमारा एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसमें हम की जाते हैं और ओपन करते हैं तो उसमें से कुछ निकलता है, ठीक है। अगर आप रेगुलर क्लास कर रहे हो तो आपको पता होगा, अगर आप न्यू हो तो मैं बता दूं कि हमारे पेंडोरा बॉक्स से निकलते हैं हंड्रेड गोल्डन रूल्स। कौन से गोल्डन रूल? तो english grammar के। तो इसका यूज कहाँ होता है? तो इसका यूज हम लोग करते हैं एरर डिटेक्शन के जो क्वेश्चन होते हैं उसको सॉल्व करने में, और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के जो क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने दो पार्ट कर लिया है, ठीक है। तो आज हम करेंगे, अभी पार्टिसिपल्स का एंड हो गया है तो आप लास्ट क्लास देख लेना। अब हम करेंगे वर्ब का, ठीक है। वर्ब से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट रूल्स है उनको डिस्कस करेंगे। तो हम एक साथ सौ नहीं करते हैं, तो डेली एक एक रूल अपने क्लास के साथ डिस्कस करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज का रूल कह रहा है कि जब दो सब्जेक्ट सेंटेंस में हो और they are not in same number, अगर सेम नंबर में नहीं हो तो they must have to use separate auxiliary, ठीक है। तो उनके लिए अलग अलग एक्सिलरी वर्ब का यूज होता है, ठीक है। Is, are, am, was, were, have, has for both of them के लिए यूज करते हैं, ठीक है। मैंने क्या कहा, आप इसको समझो तो इसको एग्जाम्पल से समझो। जैसे ना three killed and one were injured, ठीक है। यहाँ पे देख लो ये थ्री है, यहाँ पे वन है, दोनों अलग अलग चीजें की बात करिए तो हमें यहाँ पे थ्री क्या था, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एक्सिलरीज का यूज करना पड़ेगा, सेपरेट एक्सिलरी का, ठीक है। यहाँ के लिए देख ले, यहाँ पे वेयर लिखा है थ्री के लिए और वन के लिए, तो हमें अलग अलग लिखना पड़ेगा। तो क्या लिखेंगे, three were killed and one was injured, ठीक है।
दो दो अलग अलग सब्जेक्ट है, ठीक है। तीन लोग मारे गए थे और एक इंजर्ड था, दोनों अलग अलग है, ठीक है। सेंटेंस सेम नंबर नहीं है, सेपरेट है, तो इनको सेपरेट ही यूज करते हैं। थ्री के लिए वेयर लगा, वन के लिए वाज लगा, और वो आप ऊपर देख सकते हो कि थ्री और वन दोनों के लिए वेयर लगा दिया, जो कि हमारे लिए गलत हो गया। आप ऐसा क्वेश्चन जरूर देखना, क्योंकि पी वाई क्यू आप देखो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, तो उनमें ये सब कंसेप्ट यूज हुए हैं, ठीक है, काफ़ी यूज हुए हैं। तो ये कंसेप्ट आप याद रखना, क्योंकि इससे आपके क्वेश्चन गलत ना होंगे आगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि सिक्स दिसंबर के हमने सारे शिफ्ट कंप्लीट कर लिए, आज बात है सेवेंथ दिसंबर की बात करेंगे शिफ्ट फर्स्ट की, vocab की। आपको दस सेकंड मिलेंगे और इसी दस सेकंड में आपको आंसर करने होंगे इस क्वेश्चन का। तो आपको सिनोनिम्स बताना है एंटीसिपेटेड का। चार ऑप्शन है, सस्पेक्टेड, फॉरगॉटन, प्रिडिक्टेड, ड्रेडेड, ठीक है। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा। तो चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया, ठीक है। तो मैं बता दूं जो एंटीसिपेटेड का जो सिनोनिम्स होगा वो होगा प्रिडिक्टेड, ठीक है। मतलब क्या होता है, भविष्यवाणी करना, मतलब आगे की अपेक्षा कर लेना कि आगे क्या होगा, ये चीज पहले पूर्वानुमान लगा लेना। अगर आप सेंटेंस पढ़ पढ़ रहे होगे तो आपको पता चल गया होगा कि next move of the opponent was anticipated by the team, कि हमारा जो विरोधी था वो कौन सा चाल चलेगा अगला, वो हमें पहले से पता था, ठीक है। तो एंटीसिपेटेड प्रिडिक्ट कर लिया था हम लोगों ने, ठीक है। सस्पेक्टेड आपको पता है, फॉरगॉटन भी पता है, और ड्रेडेड मतलब होता है खूंखार, भयभीत, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो फियर, रॉन्ग अबाउट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट आपको ईडीएम का मतलब बताना है। ईडीएम है कॉक एंड बुल स्टोरी। चार ऑप्शन है, factual story, interesting story, secretive story, widely exaggerated और फॉल्सिफाइड स्टोरी। ठीक है, बहुत ही इजी है, बहुत बार ssc ने पूछा है, तो इसका राइट आंसर होगा वाइडली एग्जैगरेटेड और फॉल्सिफाइड स्टोरी, ठीक है। ऐसा स्टोरी जो झूठा हो या फिर बढ़ा चढ़ा के बोला गया, उसी को बोलते हैं कॉक एंड बुल स्टोरी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बताना है सिनोनिम्स इम्पार्ट्स का, ठीक है। चार ऑप्शन है, ट्रांसमिट, डिस्क्लोजेज, एक्सपोजेज, एडमिट, ठीक है। अगर आप एलिमिनेट कर पाओ तो एलिमिनेशन से भी ये क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा और वैसे भी इजी है। चलिए टाइम अप हो गया, तो इम्पार्ट का मतलब क्या होगा, सिनोनिम्स होगा ट्रांसमिट, ठीक है। ट्रांसमिट मतलब क्या होता है, देना, पास करना, ठीक है। ट्रांसमिट करते हो ना तो पास करते हो कोई भी चीज, ग्रांट बोल सकते हो, ठीक है। डिस्क्लोजेज, एक्सपोजेज, ये दोनों सिनोनिम्स है। इसका मतलब होता है उजागर करना या भेद खोलना, ठीक है। अनफोल्ड बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, रिवेल, ठीक है।
चलिए, एडमिट का मतलब आपको पता है क्या करना, कन्फेस करना, ठीक है। एडमिट करते हैं ना, कन्फेस करते हैं, ये वो बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है कोजेंट का। चार ऑप्शन है, अनकन्विंसिंग, कंपेलिंग, पर्टिनेंट, पर्टिनेंट और अनएक्सपेक्टेड। चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया। मैं बता दूं कॉग्नेंट मतलब क्या होता है, ठोस, बोल सकते हो इसको रिजिड, ठीक है। इसके एंटोनिम्स पूछा है, पूछा है, कन्विंसिंग भी होता है, कन्विंसिंग जो चीज ठोस है, रिजिड है, वो क्या होगा, कन्विंसिंग। तो आपको एंटोनिम्स पता चल गया होगा कि क्या होगा इसका एंटोनिम्स, तो होगा अनकन्विंसिंग, ठीक है, जो कि आपको दुविधा में डाले, ठीक है, आपको कन्विंस ना कर पाए। कंपेलिंग मतलब होता है सम्मोहक, क्या होता है, सम्मोहक। अब बोल सकते हो इंथ्रैलिंग, इंथ्रैलिंग सम्मोहक होता है। और क्या बोल सकते हो, ग्रिपिंग, ठीक है, ग्रिपिंग भी बोल सकते हो आप इसको। और क्या बोल सकते हो, हाइप्टोनिक, हाइप्नोटिक, हाइप्नोटिक, सॉरी हाइप्नोटिक बोलते हैं इसको, ठीक है। पर्टिनेंट मतलब क्या होता है, पर्टिनेंट मतलब होता है उचित, क्या होता है उचित बोले तो प्रॉपर, कोई भी चीज पर्टिनेंट है मतलब प्रॉपर है, सुटेबल है, राइट है, ठीक है, सुटेबल, इसको राइट भी बोल सकते हो, सही। अनएक्सपेक्टेड आपको पता है, जो जैसा कि उपेक्षा नहीं किया हो, अन, अन उपेक्षित होता है, ठीक है, तो मतलब कि अनडिटरमाइंड होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको ईडियम बताना है, इन फुल स्विंग का मतलब क्या होगा। चार option, very active, playing on the swings, very passive, very uninterested, ठीक है। आई होप आप लोगों ने अभी तक आंसर कर ही दिया होगा। तो इन फुल स्विंग का जो होगा वो होगा वेरी एक्टिव। अगर फुल स्विंग में है और फैन को कर दो फुल स्विंग में है मतलब एक्टिव है, बहुत ज्यादा एक्टिव है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है लाइटिंग अप के लिए, ठीक है। चार ऑप्शन बताया है, इनलाइटनिंग, मेस्मराइजिंग, ट्रैफिकिंग, इल्यूमिनेटिंग, ठीक है। एकदम प्रॉपर बताना है लाइटिंग अप के लिए। चलिए टाइम अप हो गया। तो इसका जो सही सिनोनिम्स होगा वो होगा इल्यूमिनेटिंग, ठीक है। इल्यूमिनेट मतलब क्या होता है, इल्यूमिनेटिंग मतलब होता है ब्राइटन, ठीक है, बोल सकते हो आप रोशन करना, इसको बोल सकते हो ब्राइटन भी बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, फ्लड लाइट, ठीक है, फ्लड ला जाना लाइट का, बहुत ज्यादा चमकीला हो जाता है, ठीक है। और इनलाइटनिंग आपको पता है मतलब क्या होता है, एडुकेटिव, ठीक है, एडुकेटिव इसको बोलते हैं शिक्षात्मक। क्या बोलते हैं? शिक्षात्मक, ठीक है। चलिए मैं लिख देता हूँ, हिंदी भी लिख देता हूँ, शिक्षात्मक, शिक्षात्मक, ठीक है। और मेस्मेराइजिंग मतलब होता है मंत्रमुग्ध करने वाला, ठीक है, ऐसा चीज जो आपको मंत्रमुग्ध कर दे, ठीक है। इंथ्रॉल बोल सकते हैं, अभी हम पीछे ही पढ़े थे, इंथ्रॉल भी बोलते हैं इसको, ठीक है। और ट्रैफिकिंग मतलब आपको पता है तस्करी करते हैं, ठीक है, इलीगल वे में कोई भी चीज इधर से उधर ले जाते हैं उसी को ट्रैफिकिंग बोलते हैं। नेक्स्ट बात कर ले, नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है, ठीक है। Allowance given to a wife from her husband on separation, allegory, alimony, advocacy, affidavit, ठीक है, ये हमने डिस्कस कर रखा है, ठीक है, वन वर्ड में हमने इसे बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, ठीक है। तो आई होप आप लोगों ने सही आंसर किया होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है एलिमोनी, ठीक है, जो अलाउंस देते हैं वाइफ को, हस्बैंड देता है वाइफ को सेपरेशन पे, ठीक है, जब डाइवोर्स हो जाता है उसके बाद। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपको होमवर्क बताना है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, one who denies one self ordinary bodily pleasure, ठीक है, इसका आपको बताना है। और कब से कब तक बताना है, फाइव थर्टी पी एम से लेके दस पी एम तक आपको बता देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो क्लास को लाइक कर दे, ठीक है, दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab की और english की कंप्लीट क्लास चाहिए, जो कि बहुत कम टाइम में सब कुछ उन्हें मिल जाए, ठीक है। जो चाहते हो कि हमें कम टाइम देना है लेकिन vocab भी सीखना है, english grammar भी हमारा प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है, vocab के क्वेश्चन भी प्रैक्टिस हो जाए, तो आप उनको जरूर से जरूर शेयर करें, ठीक है। जैसा कि हमारी क्लासेज पच्चीस मिनट के अंदर ही ओवर हो जाती है, तो ज़्यादा टाइम नहीं होती है। आप बहुत सारे क्लास देखोगे जिनमें दस से बारह क्वेश्चन डिस्कस करते हैं पच्चीस मिनट में, हम इसमें vocab भी कर लेते हैं पंद्रह, ठीक है, उसके साथ साथ हम क्वेश्चन भी आठ, सात, आठ, नौ ऐसे करके हम डिस्कस कर लेते हैं। काफ़ी चीज़ें डिस्कस हो जाती है, ग्रामर के रूल्स भी हो जाती है। तो आपका एकदम सही क्लास है जहाँ पे आपका टाइम कहीं भी नहीं जाएगा इधर उधर। तो चलिए अगले क्लास में मिलते हैं, कुछ नया लाता हूँ आपके लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।